Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, एक साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। आज मैं बात करूंगा ACUTE GASTRITIS के बारे में। It's a very common diagnosis. आपको पेट में प्रॉब्लम होती है, आप डॉक्टर को दिखाने जाते हैं एंड डॉक्टर का स्टेटमेंट होता है कि आपको तो Gastritis हो गई है। आपको जो है डकार आती है, जी मिचलाता है, पेट में जलन होती है, आप डॉक्टर को कंसल्ट करते हैं, उनका स्टेटमेंट है कि आपको Gastritis जैसी बीमारी है एंड आपको खाने में परहेज भी चाहिए एंड आपको दवाइयां भी चाहिए। आज मैं Gastritis जो एक्यूट किस्म की है इसके कॉजेस की बात करूंगा। Now look at the gastritis. Gastritis का मतलब सिर्फ इतना है कि खाने की जो थैली है उसके जो अंदर की लाइनिंग है उसमें रेडनेस है, उसमें स्वेलिंग है, उसमें इन्फ्लेमेशन है। तो खाने की थैली के जो अंदर की लाइनिंग में जो इन्फ्लेमेशन या स्वेलिंग होती है उसे कहते हैं Gastritis. ये आपको दर्द कर सकती है, जो हल्का हो सकता है या बहुत तेज हो सकता है। जो पेन है वो टेम्परेरी हो सकता है, कभी-कभी दर्द इतना ज्यादा हो सकता है कि आपको परेशान कर सकता है और आपको अस्पताल भेज सकता है। नो, इस तरह की जो प्रॉब्लम है, जब मैं ACUTE GASTRITIS की बात करता हूं तो ये बिल्कुल अचानक आती है, ये सडनली आ जाती है। ये सडनली कैसे आएगी? अगर कोई भी इंजरी हुई उसके चलते आ जाएगी। कभी कोई खाने की थैली में बैक्टीरियल इंफेक्शन हुआ उसके चलते आ जाएगी। कभी कोई वायरल इंफेक्शन हुआ खाने की थैली में उसके चलते आ जाएगी। जो लॉन्ग स्ट्रेस होती है बहुत इंटेंस, उसके चलते कभी ये डेवलप हो जाती है। एंड कभी-कभी आपने कोई इरिटेंट खा लिया या कोई इस तरह की चीज जो है ना इंजेस्ट कर ली, उसके चलते आ जाती है। ये जो इरिटेंट की जब मैं बात करता हूं तो इरिटेंट बिल्कुल क्लियर है। जो पेन किलर मेडिसिन हैं वो ये प्रॉब्लम कर सकती हैं, जो स्टेरॉइड जैसी दवाइयां हैं वो ये प्रॉब्लम कर सकती हैं, बहुत ज्यादा स्पाइसी फूड है जो आप इस्तेमाल करते हैं वो ये प्रॉब्लम कर सकती हैं। इन टोबैको प्रोडक्ट्स डेफिनेटली ये प्रॉब्लम सामने लेके आ सकती हैं। साइंस ऐसा मानती है कि अल्कोहल इन पर्टिकुलरली जो बिंज ड्रिंकिंग करते हैं या ज्यादा मात्रा में एक साथ पीते हैं उनको ACUTE GASTRITIS होने का खतरा हमेशा बढ़ता है। नो, कभी-कभी लोग कंफ्यूज होते हैं कि ये ACUTE GASTRITIS है या Gastritis है या गैस्ट्रोएंटराइटिस है। वो Gastritis और गैस्ट्रोएंटराइटिस में कंफ्यूज भी रहते हैं, इन उसको सिनोनिमस भी मान के चलते हैं, जो बिल्कुल भी सही नहीं है। जब मैं Gastritis की बात करता हूं इसका मतलब यह है कि सिर्फ खाने की थैली में प्रॉब्लम है। इसका मतलब यह है कि स्टमक है, उसकी जो लाइनिंग है उस लाइनिंग में प्रॉब्लम है। अगर उस लाइनिंग में प्रॉब्लम है तो सिम्टम ये तीन ही आएंगे, पेट में दर्द आएगा, जी मिचलाएगा, उल्टी होगी, कभी कभार जलन भी पड़ सकती है। So these are the symptoms जो Gastritis में आएंगे। जो गैस्ट्रोएंटराइटिस की बात मैं करता हूं तो उसमें स्टमक तो इन्वॉल्व है, लेकिन साथ में स्मॉल इंटेस्टाइन भी इन्वॉल्व है। इसे कहते हैं गैस्ट्रोएंटराइटिस।
इसमें जी मिचलाएगा, उल्टी होगी, लेकिन साथ में मरोड़े वाला पेट में दर्द होगा एंड लूज मोशंस होंगे, जबकि Gastritis में लूज मोशन का कोई काम नहीं था। नाउ जहां तक हम इस ACUTE GASTRITIS को ध्यान से देखें तो over a period of time जो क्रॉनिक Gastritis है उसका इंसिडेंस दुनिया में धीरे-धीरे कम होता चला जा रहा है, लेकिन जो ACUTE GASTRITIS है वो it's still a common problem and उसका जो इंसिडेंस है वो कम नहीं हुआ है। नाउ क्यों होती है ACUTE GASTRITIS, इसको जरा एक बार ध्यान से देखिए। जो ACUTE GASTRITIS होती है वो तभी होती है जब खाने की जो थैली की लाइनिंग है वो या तो वीक हो जाए या वो डैमेज हो जाए। अगर ये वीक हो जाए या डैमेज हो जाए तो फिर ये प्रॉब्लम खड़ी होती है कि आपके खाने की थैली की जो लाइनिंग है वो डैमेज्ड है एंड वीक है, तो फिर जो आपके खाने की थैली में एसिड होता है उसको इरिटेट करता है और उसको और ज्यादा डैमेज कर देता है। जो एसिड उसको डैमेज कर देता है इसे कहते हैं ACUTE GASTRITIS। स्वेलिंग हो जाएगी इसमें, जो लाइनिंग है उसमें रेडनेस आएगी, उसमें छोटे-छोटे छाले पड़ जाएंगे, छोटे-छोटे घाव डेवलप हो सकते हैं, अल्सर्स डेवलप हो सकते हैं। इन जो अल्सर्स हैं वो इतने सारे हो सकते हैं कि उनके, उनमें से हल्का-फुल्का खून लीक करे या ब्लड ऊज करे। ये ACUTE GASTRITIS है। नाउ अगर हम ACUTE GASTRITIS को ध्यान से देखें तो इसके काजेस को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप जरूर अपने आप को इस प्रॉब्लम से बचा पाएंगे। नाउ काजेस को अगर हम ध्यान से देखें तो कुछ दवाइयां हैं जो ACUTE GASTRITIS करने की ताकत रखती हैं, पर्टिकुलरली पेन किलर्स या दर्द निवारक दवाइयां। इसलिए दर्द निवारक दवाइयां आपको कम से कम खाने की जरूरत है, कभी भी खाली पेट नहीं खाने की जरूरत है, और लंबा खाना है तो एसिड को सप्रेस करने की जो दवा है इसके साथ में खाने की जरूरत है। इन बहुत सारे पेन किलर्स हैं जो एक्चुअली गैस्ट्रो फ्रेंडली होते हैं, अपने डॉक्टर से बात करके उनको यूज करने की जरूरत है। नाउ नंबर दो पर आते हैं bacterial infection, particularly Helicobacter pylori का इंफेक्शन। ये इंफेक्शन ऐसा है जो खाने की थैली में ACUTE GASTRITIS कर सकता है, इरोजन्स कर सकता है, छोटे-छोटे अल्सर्स डेवलप करा सकता है। जो एक्सेसिव अल्कोहल है या बिंज ड्रिंकिंग है, जैसा मैंने कहा, ये आपकी जो खाने की थैली है उसमें ACUTE GASTRITIS करने की ताकत रखती है। But over a period of time जो दर्द निवारक दवाइयां हैं एंड जो स्टेरॉइड हैं, ये सबसे ज्यादा कॉमन कारण है आपकी खाने की थैली में ACUTE GASTRITIS करने की। लेकिन नंबर दो पर आता है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी का इंफेक्शन। ये उस तरह का Bacteria है जो खाने की थैली को डैमेज कर सकता है। ये पेप्टिक अल्सर का सबसे इंपॉर्टेंट कारण है। लेकिन अगर ये खाने की थैली की लाइनिंग को डैमेज करेगा तो आपकी भूख गायब हो जाएगी, आपको जी मिचलाएगा, आपका पेट बहुत तना तना भारी भारी होने लगेगा, एंड पेट में दर्द भी हो सकता है क्योंकि हेलिकोबैक्टर ACUTE GASTRITIS कराने की ताकत रखता है। लेकिन इसके अलावा बहुत सारे और कारण हैं जो आपका, आपकी जानकारी में होने चाहिए। बहुत सारे वायरल इंफेक्शंस हैं, वो वायरल Gastritis करने की ताकत रखते हैं, दैट्स नंबर वन।
जो एक्सट्रीम स्ट्रेस है, बहुत जो स्ट्रेस का टाइम वो है, उसमें आपकी बॉडी के अंदर जो कॉर्टिसोल है उसका लेवल ऊपर की तरफ जाता है, वो बहुत तेजी से आपका एसिड ऊपर की तरफ लेके जाएगा, इन अल्सर्स होने का डर हमेशा बढ़ जाएगा। जो बाइल रिफ्लक्स है उसमें पित्त पेट के अंदर आता है, वो कभी Gastritis करने की ताकत रखता है, इसे कहते हैं बाइल रिफ्लक्स Gastritis. जो कोरोसिव यूज है, जैसे गलती से किसी ने एसिड पी लिया, गलती से किसी ने आई मीन अल्कली पी लिया, उसके चलते खाने की थैली डैमेज हो जाती है, इसको कहते हैं कोरोसिव यूज Gastritis. इसके अलावा कुछ डिजीजेस हैं जैसे किडनी प्रॉब्लम है या क्रॉनिक किडनी डिजीज है या बहुत सारा एक्सटेंसिव बर्न है, उसके चलते खाने की जो थैली है उसमें ACUTE GASTRITIS डेवलप होने का डर हमेशा रहता है। कोई भी बड़ी सर्जरी है, आप आईसीयू में लंबे समय से हैं तो Gastritis होने का हमेशा डर रहेगा। ऐसे ऑल दोज पेशेंट्स जो वेंटिलेटर पर लंबे समय से हैं, साइंस ऐसा मानती है कि वो Gastritis के हमेशा रिस्क में होते हैं। नाउ इसके अलावा कौन से वो लोग हैं इन जनरल जो ACUTE GASTRITIS के रिस्क में होते हैं? वही जो रोज पेन किलर इस्तेमाल करते हैं बिना किसी सुरक्षा के, जो स्टेरॉइड रोज इस्तेमाल करते हैं बिना किसी सुरक्षा के, या आपको रोज अल्कोहल ज्यादा मात्रा में लेने की आदत है, बिंज ड्रिंकिंग की आदत है, वो आपको Gastritis करेगी। Any major surgery, kidney failure, liver failure, respiratory failure, ये उस तरह की सिचुएशंस हैं जो आपकी बॉडी में जो एक स्ट्रेस का लेवल है उसको ऊपर करेंगी, खाने की थैली में एसिड की अमाउंट को बढ़ाएँगे और ACUTE GASTRITIS कराने की ताकत रखती हैं। तो जो ACUTE GASTRITIS है is a very common problem. Manifest कैसे होगी? पेट में दर्द होगा, नाभि के ऊपर के हिस्से में, जी मिचलाएगा, उल्टियाँ होंगी, एक्सट्रीम बर्निंग सेंसेशन आ सकता है। जो ACUTE GASTRITIS है वो बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है। उसके रीजंस बिल्कुल क्लियर हैं, चाहे वो पेन किलर हो, चाहे स्टेरॉइड हो, चाहे बिंज ड्रिंकिंग हो। इसके अलावा बहुत सारे इंफेक्शंस, इन पर्टिकुलर हेलिकोबैक्टर का infection, these are the reasons जिसके चलते ACUTE GASTRITIS डेवलप होती है। तो इसलिए इनको अगर बचना है तो अगर आप इन चीजों पर ध्यान देंगे कि पेन किलर से बचें, स्टेरॉइड से बचें, अल्कोहल पर ध्यान दें, एंड अगर हेलिकोबैक्टर जैसे इंफेक्शन से अगर आप बचेंगे तो जो ACUTE GASTRITIS है उसके होने की संभावना कम होगी। तो ACUTE GASTRITIS क्यों होती है एंड कैसे उससे बचा जाए, उसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.